हाय फ्रेंड्स, चलिए आज का हिंदू डिस्कस करते हैं। तो आज के फ्रंट पेज पे आज न्यूज़ देखते देख सकते हैं कि slum population most at risk says ICMR, जो Indian Council of Medical Research है, उन्होंने बताया है कि, uh, with comparison to rural areas, urban areas और अर्बन स्लम्स में कोरोना होने के चांसेस ज़्यादा हैं। uh, उन्होंने ये भी बताया है कि अर्बन एरियाज़ में 1.09% ज़्यादा चांस है और जो अर्बन स्लम्स हैं उसमें 1.89 times with respect to rural areas increment. तो डबल, अगर आप रूरल एरिया में रहते हैं तो कोरोना होने के चांसेस बहुत कम है, पर अगर आप अर्बन स्लम्स में रहते हो तो twice the chances there that you can get affected by corona virus. तो उसी कम, उसी में, अ, नितिन गडकरी साहब ने बताया है कि there is urgent need to decon-, decongest big cities. Decongest मतलब जहाँ पे भीड़ कम करना है। अ, जैसे कि धारावी के उन्होंने बताया स्पेसिफिकली कि जो धारावी में इतने लोग रहते हैं साथ में, इतने कम एरिया में, वहाँ पे कोरोना स्प्रेड होने के चांसेस ज़्यादा हैं। इसकी वजह से उन्होंने बताया कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है धारावी में डेवलप्ड, उसको हम स्पेसिफिकली जो लेदर क्लस्टर है उसको हम धारावी से थाने में शिफ्ट कर देंगे तो काफ़ी लोग वहाँ पे रीलोकेट हो जाएंगे, जिससे डिकंजेशन हो जाएगा, भीड़ कम हो जाएगी धारावी में। और उन्होंने ये भी बताया कि जो दिल्ली मुंबई कॉरिडोर है एक्सप्रेस वे जिसका कंस्ट्रक्शन हो रहा है, तो उस कॉरिडोर के, अ, के आसपास भी हम अगर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे तो, तो भी काफ़ी डिसकंजेशन, डिकंजेशन हो सकता है और मुंबई धारावी स्पेसिफिकली उसमें काफ़ी, अ, डिकंजेशन होने की वजह से कोरोना वायरस का स्प्रेड कंट्रोल में आ सकता है। लेकिन उसी टाइम पे महाराष्ट्र में जो देख सकते हैं कि 152 डेथ्स का रिकॉर्ड है, सबसे ज़्यादा डेथ्स महाराष्ट्र में हुए हैं और आख-, आखिरी के दो दिनों से आप देख सकते हो कि सबसे ज़्यादा कोविड नाइन्टीन के केसेस रिपोर्ट हुए हैं महाराष्ट्र में, मुंबई और Pune में। So this is a warning कि आप हमने इवन दो कोविड लॉकडाउन थोड़ा लॉकडाउन चल रहा है, रिस्ट्रिक्शंस कम हो गए हैं, पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप रिलैक्स हो जाए और आप, अ, नॉर्मल लाइफ की तरह जीने लगे। We have to take care of our health. हमें सारे जो गाइडलाइंस गवर्नमेंट ने दिए हैं, जैसे कि मास्क पहनना, हाथ धोना, वो हमें फॉलो करना पड़ेगा। उसके बाद, अ, जो थोड़ी पॉलिटिकल न्यूज़ है कि राजस्थान में अभी इलेक्शंस होने वाले हैं, तो जो वहाँ के जो सीएम है, अ, अशोक गहलोत, उन्होंने क्या किया कि सारे जो मेंबर्स हैं, एमएलएज हैं, उनको सबको एक रिसोर्ट में मूव कर लिया है, अ, जयपुर में, ताकि वो उनको बीजेपी खरीद ना सके। उनका ये मानना है कि BJP is getting involve in nefarious designs. Nefarious designs मतलब क्रिमिनल या मैलिशियस या विकेट, जिससे वो you know, uh, lucrative offer कर रहे हैं, उन्होंने बोला कुछ पैसा ऑफर कर रहे हैं जिससे वो हमारे एमएलएस बीजेपी में जा सकते हैं। इसकी वजह से उन सबको एक जगह पे उन्होंने रख दिया है ताकि हॉर्स ट्रेडिंग ना हो, which is not a good thing, but ये रियलिटी है आज के डेट में। उसके बाद, अ, हमारा जो National Institute of, of Ranking Framework है, एनआईआरएफ, उन्होंने आईआईटी मद्रास को सबसे टॉप मोस्ट, अ, इंस्टीट्यूट करके डिक्लेयर कर दिया है कि which is the best. Second is IISc Bangalore, Bengaluru और थर्ड है आईआईटी दिल्ली। ये सबसे थ्री बेस्ट, अ, हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं। और अगर आप, अ, विद रिस्पेक्ट टू अगर आप यूनिवर्सिटीज जाएंगे तो सबसे पहले आईआईएससी, फिर जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी और फिर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। ये सबसे बढ़िया है हमारे यूनिवर्सिटी से। With respect to colleges it is Miranda House, सेकेंड है Lady Shri Ram College for Women and last is Hindu College which is a part of Delhi University. तो ये ये रैंकिंग्स हैं, एग्जाम में आएंगे तो आप इसको बस इसको याद रखिएगा। I T, I I T Madras is the best, college is Miranda House and with respect to university it is I I S C, ठीक है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस। उसके बाद टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल ने एक रिसर्च किया, एकेडमिक रिसर्च किया, उन्होंने पेपर लिखा जिसके अंदर उन्होंने एक it shows a positive outcome of 494 patients operated between March and April. तो कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत सारे कैंसर सर्जरीज को रोका गया था, लेकिन उन्होंने कुछ स्टडी कैरी आउट की जहाँ पे उनको पता चला कि कोरोना हो या ना हो, अगर हम सारे सेफ गार्ड्स अगर उनको हम फॉलो करेंगे तो फिर हम हम सक्सेसफुली कैंसर की कैंसर पेशेंट्स की सर्जरी कर सकते हैं, specifically those patients who are in need of urgent surgery. तो ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, अच्छा आउटकम है जो कि सारे ऑल ओवर इंडिया हम इनको फॉलो कर सकते हैं। उसके बाद हम डायरेक्टली जाएंगे एडिटोरियल की, क्योंकि इसके बाद सब स्टेट न्यूज़ है जो कि लोकल न्यूज़ होती है, तो हम डायरेक्टली जाएंगे एडिटोरियल पेज पे। तो इसका आज का जो सबसे बड़ा एडिटोरियल है वो the Gandhis, Mandelas and the kings of today. Across the world people are speaking up against racism, classism and callous elitism. तो गोपाल कृष्ण गांधी करके इन्होंने ये लिखा है, इन्होंने क्लियरली बताया, इन्होंने बताया कि फिलहाल दुनिया का छोड़ो पहले इंडिया का देखो क्या हुआ है कि ऑब्वियसली सबको पता है कि फ्लॉइड नाम के एक इंडिविजुअल को मारा गया यूएस में जो कि एक ब्लैक थे, और उन्होंने बोला कि ब्लैक लाइव्स मैटर, अभी नया मूवमेंट चालू हो गया है यूएस में। लेकिन अगर उसी रिलेशन में अगर आप इंडिया में की बात करेंगे तो उन्होंने रेफरेंस दिया है गांधी जी को, आप यहाँ देख सकते हो। 7 जून 1893 में पीटर मैटिसबर्ग करके साउथ अफ्रीका से एक रेलवे स्टेशन से उनको एक रेलवे स्टेशन से उनको पुश करके बाहर निकाल दिया गया था। और अभी फिलहाल इंडिया में यही हो रहा है कि जब रेलवे स्टार्ट हो गए तो बहुत सारे जो माइग्रेंट वर्कर्स अपने घर वापस जाना चाहते हैं उनको भी उन्होंने यू नो धक्का मुक्की में उनको निकाल दिया बाहर। तो रेलवे से जब उनको ये हो रहा था तो उसमें 80 वर्कर्स हमारे मर गए, जिनमें जिनमें से किसी को भी कोई इन्फेक्शन नहीं था या स्टार्वेशन नहीं था, वो सिर्फ because of that rush सबको अपने घर जाने के इसकी वजह से 80 लोग मर गए, which is not a good sign. उन्होंने ये भी कहा गांधी जी तो बहुत बड़े लॉयर थे, इकोनॉमिकली वेल ऑफ थे, तो वो बैटल कर सके, वो फाइट कर सके। लेकिन जो माइग्रेंट वर्कर्स है, जब लॉकडाउन डिक्लेयर हुआ उन्होंने क्लियरली बताया जो मिडिल क्लास लोग होते हैं उनके लिए क्या था भाई, लॉकडाउन में अपने फैमिली से बात करो, खाना खाओ, बेकिंग करो, मूवीज़ देखो, वेब सीरीज़ देखो। लेकिन ये जो गरीब लोग थे उनका लाइवलीहुड रुक गया, उनका जाना आने का सब बंद हो गया, दो वक्त की रोटी खाने का उसका, तो उनके पास एक ही ऑप्शन था कि अगर खाना ही नहीं मिल रहा तो घर जाओ, तो वो घर भी नहीं जा पा रहे थे। और जब जाने की कोशिश की रेलवे से तो 80 लोग उसमें मारे गए। उन्होंने और एक एग्जाम्पल दिया, जमलो मुदकम का एक लड़की थी जो तेलंगाना में आई थी खेती में काम करने के लिए, she belong to Muria tribal community of Chhattisgarh. उसको भी बोला गया कि अभी काम नहीं, कुछ नहीं, अब तुमको वापस जाना पड़ेगा। तो 140 किलोमीटर वो चल के धीरे धीरे अपने घर वापस जा रही थी, and she collapsed and she she dead. और वहाँ से 60 किलोमीटर दूर उसका घर था।
तो इससे पता चलता है कि उन्होंने ये बताया कि ये जो एडिटर हैं, जो राइटर हैं, उन्होंने बताया कि भाई वो लड़की को किसने मारा, इज इट लाइक वो खुद because she did not have food और she collapse और she made a wrong decision. उन्होंने ये कहना है कि ये कोई पॉलिटिशियन नहीं, कोई गवर्नमेंट नहीं, ये हम लोग हैं, एलाइट लोग हैं, जो क्लास हायर क्लास के लोग, उन्होंने मारा। किसी को कोई लेना देना नहीं गरीब लोगों के साथ। आपने लॉकडाउन डिक्लेयर कर दिया, लेकिन इनका जो एग्जिट कि आपने अपने घर कैसे जाएंगे, किसी ने इस पॉलिसी के बारे में बात नहीं की और अभी इसके हम आउटकम्स देख सकते हैं। तो बुरी न्यूज़ उन्होंने इनका। और एक चाइनीज़ डॉक्टर जो थे ली वेंग लियांग करके, जिन्होंने पहली बार बताया, वो वुहान के डॉक्टर थे, वुहान के डॉक्टर ने क्लियरली बताया कि ऐसा एक वायरस है कोविड नाइन्टीन करके जो पेशेंट्स को हो रहा है, उसकी वजह से लोग मर रहे हैं, और वो खुद को उनको भी हो गया और वो भी मर गए। तो पहले लोगों ने बोला कि भाई ये तो रूमर स्प्रेड कर रहे हैं, और उसके बाद जब उनकी मृत्यु हो गई तो उनको ऑनर्स दिए जा रहे हैं। तो उन्होंने बोला कि अगर आज गांधी जी, मंडेला जी या कोई भी सोशल रिफॉर्मर जिंदा होता तो वो बोलता कि हमने जिसके लिए लड़ाई की उसका तो कुछ फ़ायदा हुआ ही नहीं, क्योंकि आज भी रेसिज्म है, आज भी क्लासिज्म है, आज भी एलिटिज्म है। एलिटिज्म मतलब इलाइट सेक्शन को हम ज़्यादा प्रेफर करते हैं, क्लासिज्म मतलब अपर क्लास, रिच क्लास लोगों का ही चलता है, उनके बारे में ही सोचा जाता है। और this lockdown is one of the good examples यहाँ पे देखा गया कि उनको ज़्यादा प्रेफर किया जाता है रादर देन गरीब लोगों को, ऐसा उनका कहना है। चाइना का जो अभी बैक टू द ब्रिंक के दूसरा छोटा सा आर्टिकल है जहाँ पे जो राइटर है उन्होंने ये बताया कि पांच जगह है जहाँ पे ये प्रॉब्लम चल रही है, कि जहाँ पे एग्रीमेंट की स्टैंड स्टिल स्टेटस को मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है इंडिया, लेकिन serious differences are there in Pangong lake करके। तो प्लीज़ पैंगोंग लेक को आप ज्योग्राफी में जाके अपने मैप में जाके देखिए कि एग्जैक्टली ये कहाँ पे है, और उनका ये मानना है कि इसके लिए ज़्यादा डिप्लोमेसी की ज़रूरत है, ज़्यादा बातचीत करने की ज़रूरत है जिससे ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। और इसका ये भी उनका इनका ये भी मानना है कि ऑब्वियसली इंडिया ने भी बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया है अपनी एरिया में, जो कि लीगली स्पीकिंग, इंटरनेशनली स्पीकिंग जो करेक्ट है, क्योंकि वो जगह हमारी है, तो वहाँ पे हम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कर सकते हैं। लेकिन चाइना ने क्या किया है, चाइना ने artillery, bombers, rocket launchers, air defence radars, jammer सबको लाके वहाँ पे रख दिया, जो कि गलत है। आप मिलिट्री एक्शन नहीं कर सकते, कोई मिलिट्री की चीज़ नहीं कर सकते। पर इंडिया ने जो किया वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया लोगों की भलाई के लिए, तो जिसका हमें पूरा हक है करने का। तो obviously India won't stand back, उनको तो जैसा था वैसा जब तक नहीं होता है तब तक इंडिया कोई पीछे नहीं हटेगा और चाइनीज़ पे हंड्रेड परसेंट डिप्लोमेसी के थ्रू प्रेशराइज करेगा। और इसी का रिलेटेड एक छोटा एक दूसरा आर्टिकल है केस फॉर क्वाइट डिप्लोमेसी, जहाँ पे अनंत कृष्णन जो है उन्होंने लिखा है। उन्होंने बोला, बोला कि नॉर्मली ये this is not a new thing कि जहाँ पे चाइना ने लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे थोड़ा you know exploit करने की कोशिश की, सिचुएशन को प्रेशराइज किया इंडिया को, पहली बार नहीं हुआ है, बहुत सालों से ही चलते आ रहा है। और हमेशा जो अपोजिशन होती है वो हमेशा पॉलिटिकल पार्टी इन पावर जो होगी, इस बार जो बीजेपी उनके एलिगेशन डालते कि ये कुछ कर नहीं पाते। ऑल्दो यूपीए गवर्नमेंट हो या एनडीए गवर्नमेंट हो, दोनों को ये सिचुएशन फेस करने के बाद ये रियलाइज हुआ कि इनका ये मानना है कि rather than having media sensation और rather than having talks like हम अटैक कर देंगे चाइना पे, क्वाइट डिप्लोमेसी का उन्होंने बहुत अच्छा उदाहरण दिया था कि 2013 में जब चाइना ने सिमिलरली चीज़ें की थी, तब यू जो यूपीए गवर्नमेंट था उन्होंने ही ये किया था। उन्होंने ये क्लियरली बताया कि इस वक्त उन्होंने जब वो एंटर करने की कोशिश कर रहे थे या नो अपने बॉर्डर के पास बहुत पास आ गए थे, तो तब हमने हमने क्लियर बोला जब तक आप पीछे नहीं हटेंगे तो हम आपके जो प्रेसिडेंट थे तब थे जी जी जिनपिंग करके, जिनपिंग करके, हम उनकी विजिट कैंसिल करवा देंगे। तो ऐसे क्वाइट डिप्लोमेसी से ये मीडिया में इसके बारे में कोई ज़्यादा बात नहीं हुई और स्लोली चाइना ने अपने ट्रुप्स वापस ले लिए और आ, फिर उसके बाद वो विजिट हुई। तो ये क्वाइट डिप्लोमेसी का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कि शांति से आपने ये प्रॉब्लम सॉल्व किया है rather than having such a big discussion कि बाप रे अब तो वॉर ही हो जाएगा, जो गलत है क्योंकि पॉलिटिकल इश्यूज रहेंगे हमेशा, there will be trust issues रहेंगे इंडिया चाइना के बीच में। तो इसको कम करने के लिए उन्होंने ये तो यही बताया कि जो अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी है जो भी हो उसको इन्फॉर्म करना बहुत ज़रूरी है कि क्या चल रहा है, गवर्नमेंट क्या कर रही है। अलॉन्ग विद दैट मीडिया को भी बताना ज़रूरी है जो भी जो भी इंपॉर्टेंट है कि नेशनल सिक्योरिटी भी हमारी इन डेंजर नहीं होनी चाहिए और लोगों को भी पता चलना चाहिए कि चल क्या रहा है इंडिया और चाइना के बीच में। और इसके आगे इन्होंने ये भी बोला कि चाइना के साथ भी you should have continuous diplomatic talks, भले ही वो यू नो डिप्लोमेटिक लेवल पे ना हो, इनफॉर्मल लेवल पे हो, लेकिन टॉक्स होने चाहिए जिसकी वजह से पता चलेगा कि एक दूसरे हम कर क्या रहे हैं एग्जैक्टली, वरना इनसिक्योरिटी बढ़ेगी। ये पूरे आर्टिकल का ये एक्चुअली समरी है। उसके बाद ज़्यादातर मैंने जो देखा इसमें कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। उसके बाद एक बहुत ही अच्छा आर्टिकल आया, work from home feasible in the wrong in the long run, कि वर्क फ्रॉम होम फिजिबल है कि नहीं। तो ये आर्टिकल मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा बिकॉज मैं इसको रिलेट कर पाया, लेकिन इसको थोड़ा सोशियोलॉजिकल एंगल भी दिया गया है। सोशियोलॉजी ऑप्शनल जिनका पढ़ाई करते हैं उनके लिए बहुत बढ़िया है कि वर्क फ्रॉम होम ठीक है कि नहीं है। तो सबसे पहला जब ये आर्टिकल में जो पहले मैं बताऊंगा आर्टिकल में क्या कहा गया है और फिर मैं अपने थोड़े से ओपिनियन बताऊंगा आपको कि सबसे इम्पोर्टेंट होता है कि भाई इंटरनेट कनेक्टिविटी है कि नहीं आपके पास, सबसे इंपॉर्टेंट है अगर आपको घर पे काम करना है कि नहीं। और every every individual in India can not afford that. Second thing कि घर में आपके पास कितने कंप्यूटर्स हैं, कितने लैपटॉप्स हैं। अगर एक ही कंप्यूटर होगा, जो कि नॉर्मली इंडिया का अगर आप देखोगे इकोनॉमिक इकोनॉमिक स्टेटस हर एक फैमिली, तो एक दो कंप्यूटर, तीन कंप्यूटर या दो तीन लैपटॉप्स होना नॉर्मल है जब अगर अपर मिडिल क्लास की बात करते हो। लेकिन middle class, lower middle class को दो तीन लैपटॉप्स पॉसिबल नहीं है। तो जो अगर एक कंप्यूटर है तो फिर वो इस्तेमाल कौन करेगा? तो ऑब्वियसली जो घर का करता होता है वही उसको टेक ओवर करेगा। पर बेटा है, उसका कोई स्टडीज़ है या कोई उनकी वाइफ है जो जॉब करती है, उनके काम को सेकेंडरी देखा जाएगा, तो झगड़े हो सकते हैं। बहुत लोगों के लिए अगर आप बात करेंगे होम, जैसे यहाँ पे लिखा गया है, home can be a centre for abuse. बहुत लोग होता है जिन पे घर पे डोमेस्टिक वायलेंस होता है, जिन पे डाउरी का प्रेशर होता है, जिन पे क्रुएल्टी होती है फिजिकल, बच्चों को मारा मारा पीटा जाता है। तो वो लोग कहाँ जाएंगे? क्योंकि जॉब करना मतलब they are coming out of a place where they, पर कुछ नहीं, इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं की जाती इंडिया में, जहाँ पे घरों में ही अब्यूज़ होता है। एक अच्छा है, मतलब यहाँ पे बहुत अच्छा मेंशन किया इन्होंने कि जो लोग वर्क पे जाते हैं तो वर्क प्लेस में भी अब्यूज़ होता है, गाली गलौज हो जाती है, सब लोगों के आप, आगे आप पे चिल्लाया जाता है, आपकी इंसल्ट की जाती है, चार लोगों के आगे आपकी इंसल्ट की जाती है, तो लोगों को अच्छा लगता है कि ठीक है घर पे बैठ के हम काम करके भेज देंगे, तो अगर बोलता भी है अपना बॉस कुछ तो वो तो ऑनलाइन ही होगा, you know एक वीडियो चैटिंग में होगा, लेकिन रादर देन वर्क प्लेस में सब सब लोगों के आगे इज्जत तो इज्जत का फालूदा नहीं होगा, तो उनके लिए वो बेटर है। लेकिन घर पे ही अब्यूज़ हो रहा है उनका क्या, और ह्यूमन टू ह्यूमन कॉन्टैक्ट का क्या, फेस टू फेस इंटरेक्शन के वैल्यू का क्या, क्योंकि at the end of the day we are social human beings, we need face to face interaction for actual trust. हम सिर्फ वीडियो चैटिंग करके किसी पे टोटली ट्रस्ट नहीं कर सकते कि एक्चुअली क्या क्या है। बाद में उन्होंने बोला एजुकेशन सेक्टर ऐसा है कि जहाँ पे आप you know you can explore work from home, कि आप घर पे बैठ के लेक्चर, जैसे मैं अभी ये पढ़ा रहा हूँ, लेकिन कॉलेज या स्कूल ऐसी सिचुएशन जहाँ पे अलग अलग इकोनॉमिक बैकग्राउंड से बच्चे आके एक ही जगह पे बैठते हैं, लेकिन अगर आप वर्क फ्रॉम होम बोलेंगे, अगर वो बच्चा वीडियो स्टार्ट करेगा तो उसका घर का भी व्यू दिखता है, उसकी प्राइवेसी भी जाती है और लोगों को पता चल जाता है घर कैसा है, दीवारों का कलर रंग कैसा है, तो उसका उसका इकोनॉमिक बैकग्राउंड पता चलता है। तो वो जो डिवाइड है, सोशल डिवाइड, वो बढ़ जाता है because of work from home. और जिसके लिए अगर पर्सनल लाइफ और वर्क लाइफ अलग अलग रखनी है कि भाई हाँ मैं आठ घंटा जॉब करता हूँ, घर जाने के बाद प्लीज़ मुझे कोई तकलीफ मत दो। वर्क फ्रॉम होम होने के बाद वर्क प्लेस और प्रोफेशनल जो घर का घर का एनवायरनमेंट है वो तो एक ही हो जाएगा, यू वोंट गेट टाइम. और आजकल आठ घंटा सिर्फ नाम के लिए होता है, प्राइवेट सेक्टर में, गवर्नमेंट आज सब जगह पे यही चल रहा है। जब अगर नौकरी करो तो गुलामी हो गई है कि आठ घंटा बोल के बारह बारह घंटा तेरह तेरह घंटा लोग काम कर रहे हैं वर्क फ्रॉम होम, हमेशा लैपटॉप के आगे बैठे हैं, नेट कनेक्शन चल रहा है चल रहा है। जैसे कि अभी फॉर एग्जांपल मैं ही मेरी केस देख लोगे तो मेरे मोबाइल के डेटा पे सब कुछ चल रहा है, इसके लिए इंस्टीट्यूशन या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन उसका मुझे कोई पैसा नहीं दे रहा है। तो वैसे बहुत सारे जो लोग हैं जो घर पे काम कर रहे हैं, अपने मोबाइल का डेटा या घर के वाईफाई पे काम कर रहे हैं, जिसका कोई भी पैसा मिलने वाला नहीं है, क्योंकि ये पहली बार हुआ है, कोई भी रेडी नहीं था इसके लिए पहले कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन के लिए। सो वर्क फ्रॉम होम के एडवांटेजेस भी है और डिसएडवांटेजेस भी है, तो उसको बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है। ये इस आर्टिकल के या इस इंटरव्यू के बारे में डिस्कस हुआ है इसके अंदर। अच्छा आर्टिकल है, बहुत बढ़िया है, सोशियोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा है। अब ये मीडिया के बारे में थोड़ा बात कर लेंगे, इंफोटेनिंग करके। ऐसा इनका इस आर्टिकल में ऐसा लिखा गया है, वैष्णव रॉय ने बताया है कि जो टीवी के एंकर होते हैं वो एक डब्ल्यू डब्ल्यू ई के रेसलर्स की तरह हो गए हैं। एक स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट दी जा, दी जाती है और वो बस किए जाते हैं। इन्होंने बहुत अच्छा एक एग्जांपल दिया जो फिलहाल अभी जो साइक्लोन आया था, तो साइक्लोन के वो निसर्ग साइक्लोन को दिखाने के लिए कि वो कितना आ, कितना पावरफुल है, तो वो जो एंकर था वो दिखा रहा था, जो न्यूज़ रिपोर्टिंग कर रहा था कि वो he is like getting pushed by the air, कि इतने ज़ोरों से हवा आ रही है कि वो उड़ रहा है, उड़ के जा रहा है। लेकिन उसी वक्त पे एक दूसरा इंडिविजुअल जस्ट कैमरा के आगे ऐसे नॉर्मल चलता हुआ निकल गया और ये क्यों पीछे पीछे उड़ रहा है। तो <laughs> इसका मतलब क्या है कि हाँ हम समझते हैं भाई साइक्लोन बहुत स्ट्रांग है, डेवास्टेशन हो सकता है, लेकिन ये ओवर इतना एक्टिंग और इतना ये करने की क्या ज़रूरत है, फेक करने की क्या ज़रूरत है, उस न्यूज़ को बेचने के लिए आप कितने हद तक गिर सकते हो। ऐसे बहुत टीवी एंकर्स है, बहुत बहुत सारे टीवी चैनल्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा एग्जैगरेट करके दिखाते हैं और लोग डर जाते हैं। कोविड नाइन्टीन का भी ये दिखा रहे कि लोग मर रहे हैं, लोग ये हो रहे हैं।
रियलिटी भी थोड़ा सा दिखाइए कि हाँ इसका जो भी है लोग काफ़ी रिकवर हो रहे हैं, वो जो लोग मर रहे हैं उनको ऐसा कोई रिलेवेंट, इसको कमोडिटीज बोलते हैं कि जहाँ पे उसको साथ में कोई दूसरा भी बीमारी थी, जैसे diabetes, high blood pressure, cancer, heart का पेशेंट था, ऐसा कुछ था, तो इसकी वजह से कोरोना की वजह से वो एग्जैजरेट हो गया और वो इंडिविजुअल मर गया। ये कोई नहीं बताएगा, मर गए मर गए कोरोना की वजह से मर गए। रियलिटी पूरा पिक्चर दिखाओ, just don't make a sensation about the film. तो इंफोटेनिंग के बारे में, इंफोटेनिंग मतलब इंफॉर्मेशन और एंटरटेनिंग, एंटरटेनमेंट और इंफॉर्मेशन का मिक्स करके एंटरटेनिंग कर दिया इन्होंने। तो मीडिया यस टीआरपी के लिए कुछ भी कर सकती है, ऐसा इसके बारे में बात की है। फिर बाद में हम डिस्कस करेंगे। आ, देखते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है क्या आज के न्यूज़पेपर में, जो कि मुझे इसमें नहीं दिख रही है कुछ। हाँ, CBI probe into TDP schemes. तो टीडीपी जो गवर्नमेंट था आंध्रा में, तब एक प्रोजेक्ट था फाइब, फाइबर नेट प्रोजेक्ट। तो उसमें बोला जा रहा है कि उसमें बहुत सारे corrupt, huge irregularities have happened और बहुत सारा करप्शन हुआ है, और ऐसे ऐसे कंपनीज को वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं दिया, नहीं दिया गया जो कि केपेबल थे, लेकिन ऐसे लोगों को दिया गया जो कि जिनके साथ टीडीपी गवर्नमेंट का टाई अप था। तो बहुत सारा पैसा इधर का उधर हुआ है, तो इसके लिए सीबीआई प्रोब का डिमांड किया गया कि भैया आप सीबीआई को इसको इन्वेस्टिगेशन करने दो। देखिए करप्शन की एक बढ़िया केस है। उसके बाद कुछ हाँ, confusion prevails as two minister differ on on online classes. तो कर्नाटका में बोला गया है कि भाई फिफ्थ स्टैंडर्ड के नीचे के बच्चों को ऑनलाइन क्लासेस नहीं होंगे। अब फिफ्थ स्टैंडर्ड है या सेवन स्टैंडर्ड है, इस पर थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था, इसके लिए दो मिनिस्टर कुछ अलग अलग बोल गए। वो, वो, वो बात जाने दीजिए, लेकिन इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है कि जैसे वर्क फ्रॉम होम का जो दूसरा एंगल है, जो, जो बच्चा, जो बच्चा पढ़ रहा है एजुकेशन सेक्टर में, और अगर वो रूरल एरिया से बिलोंग करता है जहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन नहीं है, तो और वो बच्चा है तो उसको आप कैसे पढ़ाओगे अगर उसके घर में लैपटॉप नहीं है, मोबाइल नहीं है, उसके घर में इंटरनेट कनेक्शन नहीं है, तो बच्चा कैसे पढ़ेगा अगर आप कल बोल रहे हो कि नहीं सब कुछ ऑनलाइन कर देना चाहिए। आईटी इंडस्ट्री का ठीक है because they are dealing with software, वो खुद जो आपके घर पे वाईफाई होता है खुद लगा के जाएँगे, बट अब with respect to educational institution मेरा एक्सपीरियंस तो कुछ अलग ही रहा है कि कुछ अलग से पैसे नहीं मिलते, जो भी आपका घर का नेट चल रहा है उसी पे सब चल रहा है। तो इसका ये है कि जो बच्चे हैं जो रूरल एरियाज में रहते हैं उनका क्या, तो इसलिए बोल रहा हूँ कि अभी भी जो हमारा इंटरनेट इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इतना भी डेवलप्ड नहीं है। ऑलराइट, उसके बाद time to take bold decision says Modi. अब उन्होंने बोला है भैया आप आत्मनिर्भर बनिए, इस पे काफ़ी मीम्स भी बन रहे हैं, बहुत सारा इंस्टाग्राम पे और सो, सोशल मीडिया पे मजाक बनाया जा रहा है। लेकिन सेल्फ रिलायंट इंडिया का मतलब क्या है, उसका मतलब यहाँ पे मैंने हाईलाइट किया कि we should minimise our dependence on other countries, specifically in the manufacturing centre. हमको हमारा रिलायंस बाकी के देशों पे कम करना है। यही उनका बोलना है कि भाई इस वक्त पे सर लोगों ने अपना जब ये लॉकडाउन पूरा हट जाए तो पूरा काम में अपने आप को झोंक देना है और इंडिया को इंडिपेंडेंट करना है from all this kind of dependence on other countries for manufactured products and goods. Okay, नेपाल के साथ भी अभी cultural ties, civilization cultural ties को हम स्ट्रॉन्ग करने वाले हैं। तो अभी नेपाल में इलेक्शंस होने वाले हैं, तो उसकी वजह से अभी से हम उनके साथ अच्छे रिलेशंस जो हमारे ऑलरेडी उनके साथ है उनको हम कंटिन्यू रखना चाहते हैं। उसके बाद वर्चुअल पार्लियामेंट के बारे में बात की गई कि उन्होंने कहा कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, जयराम रमेश ने कहा कि centre is refusing to have any kind of discussion on the online platform. उनका ये बोलना है कि भाई अगर आप ऑनलाइन डिस्कशंस इतने कर रहे हैं लोग एजुकेशन सेक्टर में, आईटी सेक्टर में, इतना ऑनलाइन सब चल रहा है, तो वर्चुअल पार्लियामेंट क्यों नहीं हो सकता कि ठीक है बहुत ज़्यादा लोग हो जाएंगे, लेकिन अगर जो कमिटीज़ होती हैं छोटी मोटी, जो standing committees, ad hoc committees जो फॉर्म की जाती है for specific purpose in the parliament, जिनकी स्ट्रेंथ ज़्यादा से ज़्यादा पचास होती है, तो अगर तीस, तीस की होती है तो तीस में से अगर इक्यावन परसेंट या फिफ्टी परसेंट लोग भी अटेंड करते तो भी चलता है। That is the minimum quorum required for any kind of discussion. तो पंद्रह सोलह लोग ऑनलाइन डिस्कशन करके हम गवर्नमेंट का कामकाज आगे बढ़ा सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा एक, एक सजेशन है बाय जयराम रमेश, बहुत ही बढ़िया सजेशन है। लेकिन उसके लिए फिर से देखना पड़ेगा इंटरनेट कनेक्टिविटी, हमारा इंफ्रास्ट्-, साइबर इंफ्रास्ट्रक्चर, साइबर सिक्योरिटी भी देखना पड़ेगा, क्योंकि साइबर क्राइम्स भी बहुत बढ़ गए हैं और हमारा जो साइबर लॉज हैं हमारे इंडिया में वो काफ़ी वीक है when it compares to foreign के देशों के साथ कंपेयर करोगे तो हमारा साइबर लॉ रिलेटिवली थोड़ा सा वीक है। तो ये उसके थोड़े प्रॉब्लम्स है। बोलना बहुत अच्छा आसान है कि वर्चुअली आप चालू कर दीजिए, लेकिन उसके cyber crime, cyber security, cyber infrastructure भी देखना बहुत ज़रूरी है। देखते हैं और क्या-क्या इंपॉर्टेंट है आज के लिए। हाँ, उत्तर प्रदेश में जौनपुर के गांव में दलित के ग्रुप ऑफ दलित के लोगों के जो घर थे, हट्स थे, उनको जलाया गया। तो ये this is just one of the examples for sociology. Sociology optional के लिए एक छोटा सा करंट न्यूज़ आप बोल सकते हो कि इतना कोविड नाइन्टीन में सब लोग इतने टेंशन में है, फिर भी ये जो बोल सकते हो आपकी दलित लोगों के खिलाफ जो एट्रोसिटीज़ है वो अभी भी चल रहे हैं, जो कि अच्छी बात नहीं है। We are in the twenty first century, we should move ahead with this things. बाद में इंपॉर्टेंट, हाँ, navy to shield personnel from virus. तो उनका नेवी ने बोला है जो भी हमारे नेवी पर्सनल है जिनका एज पचास के ऊपर है, जिनको कोविड नाइन्टीन हो सकता है, उन लोगों को हम काम करने के लिए, कोरोना वायरस के रिलेटेड काम करने के लिए नहीं बुलाएंगे। और उन्होंने ये भी बताया कि रीजनल असिस्टेंस हमने बहुत दिया है देशों को, मेडिकल असिस्टेंस बहुत प्रोवाइड किया है, जैसे कि कोमोरोस, मॉरिशियस, फिलीपींस, इन लोगों को, इन देशों को हमने मेडिकल असिस्टेंस और मेडिकल जो भी रिक्वायरमेंट्स थी हमने दी है। लेकिन उन्होंने बोला कि जो हमारा वेस्टर्न और नॉर्दर्न बॉर्डर है इंडिया का, उसको सिक्योरिटी की भी ज़रूरत है, क्योंकि हम इतना काम कर रहे हैं डे इन डे आउट कि प्रेशराइज, प्रेशर बढ़ रहा है और पर्सनल कम है, उनका ये मानना है, क्योंकि ऐसी सिचुएशन पहले कभी नहीं हुई। उसके बाद India removes export ban on H C Q. H C Q के बारे में बहुत सारा बीच में बात हुआ था। Hydroxychloroquine, it's a anti malarial drug जो कि कोविड नाइन्टीन को कंट्रोल करने के लिए उसको प्रोड्यूस किया गया था। यूएसए ने डिमांड किया था, लेकिन इंडिया ने इनिशियली नहीं बोला, लेकिन now we have achieved a level where our manufacturing is sufficient. फिर भी ट्वेंटी परसेंट और ज़रूरत है, लेकिन धीरे धीरे हम उसके जो एक्सपोर्ट का जो बैन है वो हमने धीरे धीरे कम कर रहे हैं और बाकी देशों को हम ये एच सी क्यू हाइड्रोक्लोरोक्विन हम लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं। तो ये एक न्यूज़ है छोटी सी।
उसके बाद lion census method outdated, experts का ये मानना है जो भी गिर फॉरेस्ट जो है गुजरात में जब भी अभी जो हुआ उसके अंदर वो आउटडेटेड है, क्योंकि उन्होंने पुराने मेथड्स का इस्तेमाल किया है। और इस बार जो लोग नॉर्मली जितने लोग इन्वॉल्व होते हैं इस, इस पूरे एक्सरसाइज में, वो लोग भी बहुत कम थे क्योंकि ट्रैवलिंग के रिस्ट्रिक्शंस थे बिकॉज ऑफ कोविड नाइन्टीन। और डॉक्टर झा करके एक बहुत स्पेशलिस्ट, उन्होंने बोला कि कैमरे का इस्तेमाल करना चाहिए और, और जो लायंस होते हैं उनके अंदर फिजिकल मार्क्स जो होंगे, बॉडी पे कोई दाग होगा या कोई चोट होगी, उसको देख के उसको हमने ट्रैक करना चाहिए, जो कि टाइगर्स के बारे में किया जाता है। लेकिन जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स है उन्होंने कहा कि जो कैमरे का जो इस्तेमाल करते हैं टाइगर्स को काउंट करने के लिए, वो थोड़ा लायन के लिए करना डिफिकल्ट है, क्योंकि टाइगर का आप फिजिकल अपीयरेंस अलग-अलग स्ट्रिप्स हो सकते हैं, लेकिन लायंस में इतना फिजिकल डिफरेंस होता नहीं, फिजिकल फीचर्स बहुत सिमिलर होते हैं। तो उसी लेवल पे अप्लाई होगा नहीं होगा वो थोड़ा सा स्टडी करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन एक बात तो सच है, जो मेथोडोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है वो आउटडेटेड है, and we should have to inculcate a new new ideas and new methods to calculate the amount of lions in India. Okay, उसके बाद किर्गिस्तान में 194 स्टूडेंट्स अटके हुए हैं जिनको हम, अ, इंडिया में लाने के लिए अब तक सेकंड, अ, जो वन-, वंदे भारत मिशन है, उसके बाद दूसरी फ्लाइट गई नहीं, पहले फ्लाइट गई तो उनको दिल्ली हैदराबाद गया, उनको उन बच्चों को छोड़ा गया। लेकिन अब ये जो बच्चे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के, इनको अभी तक कोई सुविधा मिली नहीं है, तो एम्बेसीज कॉन्टैक्ट कर रहे हैं और जल्द से जल्द हम इन बच्चों को लेके आएंगे। उसके बाद जो, अ, एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन है ई पी एफ ओ, उसने डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट्स, अ, अलाउ किए हैं, क्योंकि जिन लोगों को पेंशन चाहिए हर साल उनको उनका, अ, ज़िंदा रहने का एक लाइफ सर्टिफिकेट देना पड़ता है कि हाँ मैं ज़िंदा हूँ और मुझे आप पेंशन दीजिए। तो, अ, उनका ये बोलना है कि अभी कोविड नाइन्टीन की वजह से लोग ट्रैवल नहीं कर पा रहे हैं, लोग, अ, पोस्ट नहीं कर पा रहे हैं या पोस्ट की सर्विसेज नहीं चल पा रहे हैं, तो डिजिटली आप with the use of common service centre, जहाँ पे आईटी का इस्तेमाल, इंफॉ-, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इंटर-, इंटरनेट का इस्तेमाल करके भी आप डिजिटल सर्टिफिकेट्स भेज, भेज सकते हो, जिसकी वजह से आप, अ, आपको आपका पेंशन मिल जाएगा। तो अच्छी बात है। अ, अभी गवर्नमेंट ने ये जो, अ, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है उसने बोला है कि हम basic income, universal basic income कम से कम इतने पैसे हर एक बिलो पॉवर्टी लाइन के इंसान को देने का सोच रहे हैं, कंसिडर कर रहे हैं। लेकिन इसमें भी उन्होंने बहुत चीज़ें बताई हैं कि जो हमारा चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ हो गया या, अ, ट्रैफिकिंग हो गई, उसके स्कीम्स को अभी भी इम्प्लीमेंट करने के लिए हमारे लॉज को स्ट्रेंथन करना बहुत ज़रूरी है। हेल्थ सेक्टर में हमारे फंड्स इंक्लूड करना बहुत ज़रूरी है। और जो हमारा United Nation Convention on the Rights of the Children, इसको भी रिकमेंडेशन, इसको भी अच्छे से इम्प्लीमेंट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो बच्चों को डिसेबिलिटीज़ है, फिजिकल और मेंटल डिसेबिलिटी है, उनको अभी भी एजुकेशन जिस हिसाब से मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है। तो एजुकेशन, हेल्थ और बेसिक इनकम के बारे में हमने एक रिपोर्ट भेजी है United Nations Human Rights Council को, ठीक है। किसने भेजा है? नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ने, ठीक है। ये एनुअली हम उनको ये रिपोर्ट भेजते रहते हैं। और देखते हैं कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आज के लिए।
टीचर किल्ड, हाँ जी, अभी ट्रंप साहब ने जो भी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है, जो भी अभी उनके जो सोल्जर्स हैं अमेरिकन, जिनको, जिनके ऊपर एलिगेशंस है कि अफगानिस्तान में उन्होंने वॉर क्राइम्स किए हैं, लोगों को बे, बेगुनाह लोगों को मारा गया है। तो अभी ट्रंप और उनके एडमिनिस्ट्रेशन का ये मानना है कि रशिया प्रेशराइज कर रहा है आईसीसी को। It is not International Cricket Council, it is International Criminal Court, ठीक है, जो हेग में होता है। वो उसको प्रेशराइज किया जा रहा है कि आप ये जल्द से जल्द हेग, हेग में इसका it is situated in Hague, okay, कि इन पे जीनोसाइड्स और वॉर क्राइम्स का अगेंस्ट ह्यूमैनिटी करके इनको, इनके, इनके खिलाफ ये जो खटला है, ये जो प्रोसिक्यूशन है, इसको पुश किया जा रहा है और, और अननेसेसरी लोगों को, हमारे लोगों को फंसाया जा रहा है। तो उन्होंने बोला कि जो भी आईसीसी में जो लोग हैं उनके खिलाफ इन्होंने सैंक्शंस चालू कर दिए, travel curbs, economic sanctions against the court employees. तो ये एक तरीका होता है कि भाई एक तरीके से आप मान नहीं रहे हो कि आईसीसी क्या बोल रहा है, एक तरीके से आप दिखा रहे हो कि you don't agree with what ICC is saying. आप हमेशा दूसरे देशों को दिखाते हो कि इंडिया में ह्यूमन राइट वायलेशन होता है, कश्मीर में, श्रीलंका में ह्यूमन राइट वायलेशन हो रहा है, पाकिस्तान में हो रहा है, चाइना में हो रहा है, नॉर्थ कोरिया में हो रहा है। आपके खुद के देश में क्या हो रहा है, उन्होंने थोड़ा you know they should look at the mirror कि अब जब केस उनके खिलाफ जाने लगे तो suddenly they have started having sanctions, उनको पनिश कर रहे हैं उन लोगों को, जो गलत बात है। बाद में एक टीचर को स्टैब कर दिया गया स्लोवाकिया में, एक 22 साल का लड़का था, उसने जाके स्टैब कर दिया, प्रिंसिपल को मार दिया, एक, एक फीमेल टीचर थी उसको उस पर अटैक किया। थोड़ा पागल हो गया होगा वो लड़का, वी नेवर नो कि उसके दिमाग में क्या चल रहा था। ये वायरस की वजह से यूएस और चाइना की ट्रेड डील हिंट मतलब रुक गई है, क्योंकि अभी आप देख रहे हो ट्रंप सारा जो गलतियों का बोझ है वो सब चाइना के सर पे मार रहा है कि चाइना की वजह से ये सब हालत हुई है, इकोनॉमी की इतनी वाट लगी, तो चाइना के साथ कोई रिलेशन रखने नहीं, तो इस डील के बारे में भी कुछ बात नहीं कर रहे हैं आगे। नॉर्वे में फिलिप मैनस मैनसॉस करके एक बंदा था जिसने अपने जो स्टेप सिस्टर थी, चाइनीज स्टेप सिस्टर, उसको मार दिया और काफ़ी मुस्लिम लोगों को मार दिया, क्योंकि ये एंटी इमिग्रेंट और एंटी मुस्लिम व्यू रखने वाला लड़का था। इक्कीस साल के लिए उसको सज़ा हो गई और ही इज़ वेरी प्राउड। जो न्यूजीलैंड में पचास लोग मारे गए थे चर्च पे जब अटैक हुआ था, मैसेकर ऑफ द मुस्लिम्स, बहुत उसने उसको वाइट सुप्रीमेसी की एक रेसिज्म पे जो चल रहा है अभी फ्लॉइड को मारने के बाद, ये जो एक्सट्रीमिस्ट हैं कि वाइट ही सुप्रीम होता है, उसमें से ये एक बंदा है फिलिप मैनस, तो उसको इक्कीस साल की सज़ा हो गई है। तो याद रखिएगा, फिलिप मैनसॉस करके उसका नाम है और ये नॉर्वे को बिलोंग करता है और इसने अपने step sister, Chinese step sister को मार दिया और मॉस्क में बहुत सारी शूटिंग की थी और इसका मेन एम ही था कि ज़्यादा से ज़्यादा मुस्लिम लोगों को मारा जाए। तो ऑब्वियसली ऐसे इंसान को तो फांसी दे देनी चाहिए, लेकिन इक्कीस साल की सज़ा दे के ऐसा उन्होंने डिसीजन दिया है। उसके बाद हार्वर्ड ने भी जो स्टडी की चाइना के ऊपर की, जो कोविड नाइन्टीन का जो वायरस है वो तो बहुत पहले अगस्त ट्वेंटी नाइनटीन से ही छोड़ा गया है चाइना ने, और चाइना ने पूरा गलत इंफॉर्मेशन दिया है लोगों को कि अभी अभी हुआ है, अभी हुआ है, but it has started since August twenty nineteen. तो ऑब्वियसली चाइना ने इसको एक्सेप्ट नहीं किया। चाइना ने बोला कि ये जो रिसर्च की गई है पूरी गलत है, वो गलत ही बोलेगा। उसके बाद ten Ivory Coast soldiers killed in jihadis attack. तो आइवरी कोस्ट में एक टेररिस्ट ग्रुप है, उसको बोलते हैं group to support Islam and Muslims GSIM. इस ग्रुप ने आप 2016 में अटैक किया था मार्च में, उसके बाद डायरेक्टली उसने अभी अटैक करके 10 लोगों को, 10 सोल्जर्स को मार दिया है, जो कि बहुत ही बुरी बात है। तो इस टेररिज्म को आप देख सकते हो, it is a phenomena which still exist in the world. उसके बाद अभी ये जो फ्लॉइड साहब को मार दिया, जो ब्लैक थे उनको मार दिया, उसके बाद वर्जीनिया में एक स्टैचू था जेफरसन डेविस का, it is sign of supremacy of क्या बोलते हैं, वाइट सुप्रीमेसी का एक सिंबल था, तो उसको तोड़ दिया गया उस, उस सिंबल को। तो इवन एक बहुत ही फेमस एक्टर, पॉलिटिशियन और बॉडी बिल्डर आर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर, उनके भी स्टैचू को इसी तरीके से वैंडलाइज किया गया। तो अभी यूएस में थोड़ी सी सिचुएशन बहुत ख़राब हो चुकी है after the death of George Floyd. George Floyd की मृत्यु के बाद बहुत लोग एक्सट्रीम व्यूज़ के बाद बाहर आ रहे हैं कि वाइट सुप्रीमेसी को ख़त्म करो, वाइट ब्लैक लाइव्स मैटर। तो अभी फ़िलहाल सिचुएशन बहुत ख़राब है, कोविड नाइन्टीन भी चल रहा है और अभी ये प्रोटेस्ट भी स्टार्ट हो गए, जो कि अच्छी बात नहीं है। और अभी पाकिस्तान में पोलियो वैक्सीनेशन फिर से स्टार्ट होने वाला है, रोक दिया गया था बिकॉज ऑफ कोविड नाइन्टीन। तो वो इतनी बड़ी न्यूज़ नहीं है, लेकिन थोड़ा सा एक स्वीडिश फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे पाल्म करके, किसने उनको मारा। तो ये जो पूरा आर्टिकल है, इसके बाद वो वो खुद कैसे थे, उनके थोड़ी उनकी हिस्ट्री के बारे में बताया गया है और अभी उनका थोड़ा इन्वेस्टिगेशन हुआ तो उसके बारे में बताया गया। लेकिन ये सब कुछ this whole article is on speculation कि ऐसा हो सकता है या वैसा हो सकता है, इन्होंने ऐसा किया वो हो सकता है। तो upsc में ऐसे क्वेश्चंस नहीं आएंगे which are based on speculation. उसके बाद नॉर्थ कोरिया ने भी अभी कहा यूएस को कि please do not fall into the inter Korean affairs. North Korea और साउथ कोरिया के अफेयर्स के बीच में मत आओ, जैसे हम बोलते हैं इंडिया पाकिस्तान के बीच में मत आओ यूएस, अपना खुद का पहले अपना खुद का प्रॉब्लम पहले मैनेज करो फिर हमारे पास आओ। तो सिमिलरली नॉर्थ कोरिया के जो प्रेसिडेंट है उन्होंने भी यही कहा कि आप हमारे मैटर्स में मत आओ, स्पेसिफिकली अभी उनके इलेक्शन चलने वाले हैं। सीरिया में भी आ, उनका जो प्राइम मिनिस्टर है, उनके सीरियन के प्रेसिडेंट है बशर असद, उन्होंने अपने प्राइम मिनिस्टर इमाद खमीस को फायर कर दिया, उनको नौकरी से निकाल दिया है बिकॉज ऑफ अभी इकोनॉमिक क्राइसिस बहुत बढ़ गए हैं, लोगों में गुस्सा बहुत बढ़ गया है, तो कुछ ना किसी को तो बलि का बकरा बनाना पड़ेगा, तो उन्होंने अपने प्राइम मिनिस्टर को निकाल दिया है सीरिया में, ठीक है। उसके बाद एटीएम कैश विड्रॉल्स कम हो गए हैं क्योंकि ऑब्वियसली कोई बाहर नहीं जा रहा है, सब लोग कोरोना से डर रहे हैं। तो इसमें अगर कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ मुझे लगी वो है, ये नया सर्वे आया है कि रादर देन एक्चुअली ब्रॉडबैंड हम मोबाइल के डेटा पे ज़्यादा ज़्यादा काम कर रहे हैं, जो कि मेजोरिटी, जैसे मैं भी हूँ जो कि मोबाइल का ब्रॉडबैंड ही ज़्यादातर इस्तेमाल करता हूँ, वाईफाई लगाने वाला हूँ, लेकिन मोबाइल के डेटा पे ही सब कुछ चल रहा है। That is the future. और अभी आरबीआई ने भी, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने भी अभी नया सजेशन दिया है कि जो बोर्ड ऑफ बैंक, जो बोर्ड बोर्ड होता है बैंक्स का, सीईओज का और होल टाइम डायरेक्टर्स का, उसके ऊपर नए नॉर्म्स लाने वाले हैं। और उनका ये मानना है कि जो बोर्ड मीटिंग्स होते हैं कम से कम छः बार, एटलीस्ट छः बार साठ दिनों में होने चाहिए।
Once in every sixty sixty days, मतलब दो महीने में एक बार इनकी मीटिंग होनी चाहिए, इनका एज कितना होना चाहिए, इनका क्राइटेरिया फॉर सिलेक्शन रिमूवल क्या होना चाहिए, जिसकी वजह से हमारा जो बैंकिंग सिस्टम है वो ज़्यादा ट्रांसपेरेंट हो और हमारे जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स है वो कम हो जाए। और ये जो सारे नॉर्म्स है it will be applicable on all types of banks, private, foreign और पब्लिक सेक्टर बैंक्स। ये एक छोटी सी न्यूज़ थी। उसके बाद स्पोर्ट्स में सब क्रिकेट क्रिकेट ही है। आईपीएल के बारे में गांगुली क्या बोल रहे हैं, श्रीलंकन टूर कैंसिल हो गया, दिनेश कार्तिक ये वो, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है नहीं। ये इंपॉर्टेंट है कि sports will be a part of curriculum. जो हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर है किरेन रिजिजू, इन्होंने बोला है कि sports has always been considered a part of education, so how can you consider it as a part of co curricular? तो it will be a part of education now, it will not be considered as optional, it will be mandatory. तो एक अच्छा मूव है मेरे लिए, तो मैं खुद एक स्पोर्ट्स पर्सन हूँ तो मुझे तो ऑफकोर्स अच्छा ही लगेगा। लेकिन अगर ये मूव हो जाएगा तो हमारे इंडिया में जैसे हम बोलते हैं क्रिकेट के अलावा, जैसे अभी न्यूज़पेपर में भी आपने देखा कि सब क्रिकेट क्रिकेट के बारे में बात कर रहे हैं, पर अगर ऐसा हो गया तो हमारे अलग अलग स्पोर्ट्स में अलग अलग डायरेक्शन से स्पोर्ट्स बनाएंगे, जो कि बहुत ही अच्छी न्यूज़ होगी। और जो आखिरी न्यूज़ है, first estimation exercise of Indian gaur in Nilgiris in recent years. तो दो हज़ार के आसपास ये जो गौर करके एक एनिमल है उसको काउंट किया गया है नीलगिरीज में। और इस फॉरेस्ट में जब ये कंडक्ट कर रहे थे तो उनको रियलाइज़ हुआ कि जो ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट है उसका रीज़न है हैबिटेट फ्रैगमेंटेशन। लोगों की जनसंख्या, लोगों का पॉपुलेशन इतना बढ़ते जा रहा है कि इनका जो नेचुरल हैबिटेट है उसके अंदर हम एंक्रोच कर रहे हैं, जिसकी वजह से ये ह्यूमंस पे अटैक कर रहे हैं। बहुत सारे जगहों पे जहाँ पे सबसे ज़्यादा अटैक्स होते हैं वहाँ पे जो कि टी स्टेट्स थे या जो खेती बाड़ी थी वहाँ पे अब वहाँ पे रिसोर्ट्स बन गए हैं, बिल्डिंग्स बन गए हैं। और जब भी ये रिसोर्ट्स, होटल्स, मॉल्स और बिल्डिंग्स बन जाते तो उनके आजू बाजू फेंस बन जाती है। वो फेंस के वजह से ये गौर अंदर बाहर नहीं आ करते, इनका एरिया कम होते जा रहा है। तो ऑब्वियसली जब भी ह्यूमंस इनके आगे आएंगे तो ये अटैक करेंगे। कोई भी हमारे घर के अंदर विद हमारे परमिशन के बिना आता है तो हम उसको घर से बाहर निकालते हैं, तो वो हैबिटेट उनका घर है। तो अगर हम उनके घरों में बिना उनकी परमिशन हम घुस रहे हैं, क्योंकि वो जानवर है, उनका तो कुछ नहीं होता, वो तो चले जाएंगे। कोई कोई चले नहीं जाता, कोई कोई अटैक करके। तो yes, some people have lost their life also. And even जो गौर जो एनिमल है वो भी एक्सीडेंट्स हो जाए या किसी तरीके का पॉइजनिंग हो जाए या मार देते हैं लोग इस एनिमल को, तो वो भी गलत है। तो एक तरीके से एक प्रॉपर प्लान आउट करना चाहिए नीलगिरीज में कि जिसमें इन इन एनिमल्स का प्रोटेक्शन भी हो और ह्यूमन हैबिटेट भी इन, इनके नेचुरल हैबिटेट को इंक्रोच ना करे। So this was the paper analysis for today, twelfth June twenty twenty, the Hindu. आप I hope आपको ये एनालिसिस अच्छा लगा। आप एक तरीके से आप ये वीडियो देख लोगे तो आपका सारा हिंदू पेपर कवर अप हो गया। मैंने सारे इंपॉर्टेंट आज के आर्टिकल्स कवर अप कर लिए। आपको अगर कोई डाउट होगा तो please ask me in the comment section. I am Professor Aditya Kedari signing out. Thank you.